Aditya L one launch, Aditya L one launch date कब तक पहुंचेगा, क्या करेगा? इसरो के सोलर मिशन की हर बात जानिए। इसरो आज 2 सितंबर को देश का पहला सूर्य मिशन आदित्य L1 Aditya L1 launch करने जा रहा है। इसका काउंटडाउन शुरू हो चुका है। ग्यारह बजकर पचास मिनट पर इस मिशन को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया जाएगा। Aditya L one launch updates. भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो आज 2 सितंबर को देश का पहला सूर्य मिशन आदित्य L1 Aditya L1 launch करने जा रहा है। इसका काउंटडाउन शुरू हो चुका है। ग्यारह बजकर पचास मिनट पर इस मिशन को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया जाएगा। आदित्य यान को P S L V C सत्तावन रॉकेट के जरिए लॉन्च किया जाएगा। इसके बाद ये चार महीने का सफ़र पूरा करते हुए एल एक पॉइंट तक पहुंचेगा। यहाँ जानिए इस मिशन से जुड़ी वो हर छोटी बड़ी बात जो आपके लिए जानना जरूरी है। भारत का आदित्य L1 पूरी तरह से स्वदेशी है। इस मिशन को बेंगलुरु के इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स इया ने तैयार किया है। इसरो के मुताबिक आदित्य L1 अपने साथ फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर और सूर्य की सबसे बाहरी परतों कोरोना का निरीक्षण करने के लिए सात पेलोड ले जाएगा। इनमें से चार पेलोड सूरज पर नजर रखेंगे, बाकी तीन एल एक पॉइंट के आसपास का अध्ययन करेंगे। क्यों इस मिशन को नाम दिया गया आदित्य L1? L एक का मतलब लाग्रेंज बिंदु एक है। कोई लाग्रेंज बिंदु अंतरिक्ष में वो स्थान है जहां दो बड़े पिंडों सूर्य पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण आपस में बैलेंस हो जाता है। एक प्रकार से लाग्रेंज बिंदु किसी अंतरिक्ष यान के लिए पार्किंग स्थल का काम करते हैं। यहाँ किसी यान को वर्षों तक रखकर तमाम परीक्षण किए जा सकते हैं और कई जानकारियां जुटाई जा सकती हैं। चूंकि सूर्य का दूसरा नाम आदित्य है, इसका लक्ष्य L1 तक पहुंचना है, इसलिए इस मिशन को आदित्य L1 का नाम दिया गया है। आदित्य L1 सूर्य का अध्ययन करने वाली पहली स्पेस बेस्ड इंडियन लेबोरेटरी होगी। आदित्य L1 mission, जिसका उद्देश्य L1 के चारों ओर की कक्षा से सूर्य का अध्ययन करना है। क्या है आदित्य L1 का मकसद? सूर्य के आसपास के वायुमंडल का अध्ययन करना, क्रोमोस्फेरिक और कोरोनल हीटिंग की स्टडी करना, फ्लेयर्स पर रिसर्च करना, सौर कोरोना की भौतिकी और इसका तापमान को मापना, कोरोनल और कोरोनल लूप प्लाज्मा का निदान करना, इसमें तापमान, वेग और घनत्व की जानकारी निकालना, सूर्य के आसपास हवा की उत्पत्ति, संरचना और गतिशीलता को जांचना। क्या है L1 पॉइंट? दरअसल धरती से सूरज की दूरी तकरीबन 15 करोड़ किलोमीटर है। इस दूरी के बीच पांच लैग्रेंज पॉइंट्स हैं। इन्हें L1, L2, L3, L4 और L5 point के नाम से जाना जाता है। इनका नाम 18वीं सदी के इतालवी खगोलशास्त्री और गणितज्ञ जोसेफ लुई लैग्रेंज के नाम पर रखा गया है। L1, L2, L3 स्थिर नहीं है, इनकी स्थिति बदलती रहती है, जबकि L4 और L5 point स्थिर है और अपनी स्थिति नहीं बदलते हैं। L1 इसका पहला पॉइंट है जो धरती से 15 लाख किलोमीटर दूर है। L1 पॉइंट को Lagrangian point, Lagrange point, libration point या L पॉइंट के तौर पर जाना जाता है।
एल एक पॉइंट ही क्यों चुना? एल एक एक ऐसा स्थान है जहां से सूर्य का चौबीसों घंटे अवलोकन किया जा सकता है। ये वो जगह है जहां धरती और सूरज के गुरुत्वाकर्षण के बीच एक बैलेंस बन जाता है। धरती और गुरुत्वाकर्षण के बीच बैलेंस होने से एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बन जाता है। इस फोर्स की वजह से कोई भी स्पेसक्राफ्ट एक जगह स्थिर रह सकता है। इसके अलावा इस स्थान को दिन और रात की साइकिल प्रभावित नहीं करती। यहाँ से सूरज सातों दिन और 24 घंटे दिखाई पड़ता है। वहीं ये पॉइंट पृथ्वी के नज़दीक है और यहाँ से संचार में काफ़ी आसानी होती है। इस कारण ये स्थान स्टडी के लिहाज से अच्छा माना जाता है। धरती से एल एक तक कैसे यात्रा करेगा अंतरिक्ष यान? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से आदित्य L1 को शनिवार 2 सितंबर को सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर लॉन्च किया जाएगा। इसे लॉन्च करने के लिए polar satellite vehicle PSLV का इस्तेमाल किया जाएगा। PSLV C सत्तावन रॉकेट के जरिए लॉन्च करने के बाद इसरो इसे धरती की निचली कक्षा में स्थापित करेगा। कुछ मैन्यूवर्स के जरिए आदित्य L1 की कक्षा को बढ़ाया जाएगा और ऑनबोर्ड प्रोपल्शन का उपयोग करके अंतरिक्ष यान को एल एक बिंदु की ओर ले जाया जाएगा। एल एक की ओर यात्रा करते समय आदित्य L1 पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर निकल जाएगा। एक बार इससे बाहर निकलने के बाद इसका क्रूज स्टेप शुरू हो जाएगा। इस फेज में स्पेसक्राफ्ट बहुत आसानी से यात्रा पूरी करेगा। इसके बाद इसे एल एक के चारों ओर एक बड़ी हेलो ऑर्बिट में स्थापित कर दिया जाएगा। यहाँ तक पहुंचने में इसे करीब चार महीने का समय लगेगा। आदित्य L1 अपने साथ फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर और सूर्य की सबसे बाहरी परतों कोरोना का निरीक्षण करने के लिए सात पेलोड ले जाएगा। इनमें से चार पेलोड सूरज पर नजर रखेंगे, बाकी तीन एल एक पॉइंट के आसपास का अध्ययन करेंगे। इसके अलावा डीडी नेशनल टीवी चैनल पर आदित्य एल के सात पेलोड्स। आदित्य L1 पर ऑनबोर्ड कुल सात पेलोड हैं। इनमें से चार रिमोट सेंसिंग पेलोड्स हैं और तीन इन सिटू पेलोड्स हैं। Remote sensing payloads, visible emission line coronagraph, VELC corona imaging और spectroscopy, solar ultraviolet imaging telescope suit प्रकाशमंडल और क्रोमोस्फीयर इमेजिंग नैरो और broadband, solar low energy X-ray spectrometer SoLEXS soft X-ray spectrometer, high energy L एक orbiting X-ray spectrometer HALEX hard X-ray spectrometer. In situ payloads, Aditya solar wind particle experiment ASPEX, plasma analyser package for Aditya PAPA, advance tri axial high resolution digital magnetometers. Sriharikota से ही क्यों सैटेलाइट लॉन्च करता है इसरो? दरअसल श्रीहरिकोटा की लोकेशन ही इसका यूएसपी है। इक्वेटर से करीबी यहाँ की खासियत है। ज़्यादातर सैटेलाइट्स पृथ्वी की परिक्रमा इक्वेटर के पास ही करते हैं। दक्षिण भारत में बाकी जगह की तुलना में श्रीहरिकोटा इक्वेटर यानी भूमध्य रेखा के ज़्यादा पास है। ऐसे में यहाँ से लॉन्चिंग करने पर मिशन की लागत भी कम आती है और सक्सेस रेट भी ज़्यादा होता है। इसके अलावा ज़्यादातर सैटेलाइट पूर्व की तरफ ही लॉन्च किए जाते हैं। इस जगह आबादी नहीं है। यहाँ या तो इसरो के लोग रहते हैं या फिर स्थानीय मछुआरे। इसलिए ये जगह पूर्व दिशा की ओर की जाने वाली लॉन्चिंग के लिए बेहतरीन मानी जाती है। पूर्वी तट पर स्थित होने से इसे अतिरिक्त शून्य दशमलव चार किलोमीटर प्रति सेकंड की वेलोसिटी मिलती है। ये भी है कारण। श्रीहरिकोटा से रॉकेट लॉन्च करने का एक कारण ये भी है कि ये आंध्र प्रदेश से जुड़ा एक द्वीप है जिसके दोनों ओर समुद्र है।
ऐसे में लॉन्चिंग के बाद किसी रॉकेट के अवशेष सीधे समुद्र में गिरते हैं। इसके अलावा अगर मिशन को किसी तरह का खतरा होता है तो उसे समुद्र की ओर मुड़कर जनहानि से बचा जा सकता है। इसके अलावा यहाँ का मौसम भी इस जगह की खासियत है। बारिश के मौसम को छोड़ दे तो यहाँ ज़्यादातर मौसम एक जैसा ही रहता है। यही कारण है कि इसरो रॉकेट लॉन्चिंग के लिए इस जगह का चुनाव करता है।